हेलो फ्रेंस राम राम आप सभी को स्वागत है आप सभी का कुकवित मिनाक्षी में आज हम लंच बोक्स के लिए बनाएंगे बेंगन की सब्जी बहुत सिंपल लेकिन बहुत टेस्टी सब्जी बनकर हमारे तयार होगी सुखी बेंगन की सब्जी और वह भी बिना मसाले की औ यहां पर 500 ग्राम बंखन kे ‫ष्टाल हें कोड़े कुछ बेंगन यह इस तरह से काट ूर्ग कि बेंगन के टुकड़न कोड़ा त्यार कर ली और तो यह ने हैं ज़से क्योंगे कमें पिडियार अगर आ diagnosis दन्टल नहें म inner其实 नहीं नियुक्ट of wäreas लुद्ध यह नहीं दाल देन गणके लिएल मिर्च को डूलनो wspól कि नभुल्ट कर डालने के बाद मेर्च जी बाद मेर्च बढ़न से भूननके फ़िगस मिनिट तक प्या निरस्मिर्च बढ़न हो लसन अद्रक का पेश्ट डालने के बाद भी बढ़िया से इसे भी अच्छे से एक दू मिनिट तक अच्छे से भून लेंगे साथ ही लसन को हम यहां पे मीडियम फ्लेम भून लेंगे बढ़िया से अब यहीं पे मैं डाल दूंगे एक चमच लाल मिर्च आप चाहे तो कम ज्यादा कर सकते हो एक चमच की जगाब आधी चमच डाल सकते हो यह पे मैं आधा चमच धन्य पाउडर आधी चमच छल्दी मैं दो को चलाते रहना है लगभख 2 मिन तक तो इस तरह से चलाती है अब रसंप लगये पकाएंगे अब विच बीच में चलाते रहनां है एक-धो, मिनिट में हमारे बेंगन नहीं तो चिपकने लगेंगे, तो मैं चलाते रहना है यह लीजे तो बेंगन भी बाद एक दो मिनिट तक और पका लेंगे हमें बहुत जादा टमाटर को नहीं पकाना है बिल्कुल हलका सब पकाना है तो यह लेज़े हम चेक कर लेते हैं कि हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो गए और हमारी बेंगन की सबजी बिल्कुल चट पटी बनके तयार है मुझे और आप भी बनाए dinero के बेंगन की सबजी चट पटी और आप इसे मुका की रोटी या बाजरे की रोटी के साथ पी नजॉई कर सकते हैं क्योंकि मकाकी और बाजी के साथ बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है बेंगन की सुभी आप भी बनाए इस तरह से आपके बच्छों को बहुत पसंद आएगी क्योंकि इस तरह से चटपटी बनाएंगे तो बच्छे आप से रोज यही मांगेंगे ल लंच बॉक्स में सबजी अलग से बनाए जाती है लेकिन हमें बच्छों को सारी सबजी यहां बना के देनी चाहिए लंच बॉक्स में आपको मेरी है वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर और सब्सक्राइब करना ना बूलें अपने फ